जय Hind student, welcome back to Naaz Academy Education. उम्मीद है आप लोग सब ठीक होंगे और सेफ होंगे। तो आज हम देखने वाले HINDI sulabhbharti जो कि 8th class का है और इसका छठा कविता का नाम है, पहली इकाई के छठे कविता है ये, और इसका नाम है jara_pyar_se_bolna_sikh_lije। इसके लेखक है रमेश दत्त शर्मा। तो आज हम इस कविता का जितने Question Answer है ना, सबके क्वेश्चन के आंसर देखेंगे और ये हमारे Maharashtra board के सिलेबस का, ठीक है। video को स्टार्ट करते हैं और आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ video को SHARE किया कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक किया कीजिए, वहाँ आपकी हेल्प के लिए ग्रामर के वीडियोस अवेलेबल होते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सूचना के अनुसार कृतियाँ करो, प्रवाह तालिका पूर्ण करो। इसके अंदर आपको क्वेश्चन दिया गया कि कवि ने इन बातों को सीख लेने को कहा है। तो हमारे जो कवि हमें किन बातों को सीख लेने को कहा है वो इन चारों बॉक्सेस में आपको लिखना है, ठीक है। Don't worry, मैं सब सारे क्वेश्चन के आंसर आपको दूंगी, ठीक है। बस आपको एंड तक video को देखना है, ओके, और video को ज़्यादा SHARE करना है। पहले बॉक्स में आंसर लिखेंगे प्यार से बोलना, दूसरे में वक्त पर जुबान खोलना, और तीसरे में ख्यालों को खुद तोलना, और चौथे में अपने आप को टोकना, ठीक है। तो ये चारों बॉक्स के चारों चारों जो लिखे हुए हैं, ठीक है, लिख लो आप। मेरे हिसाब से आप video को पॉज करके लिख लो या तो स्क्रीनशॉट ले लो, वो भी बेटर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है उत्तर लिखो। अब आपको उत्तर लिखना है, आंसर लिखना है। पहला है कांटे बोने वाले। कांटे बोने वाले, इसका आंसर आप लोग लिखेंगे इसके सामने कटु वचन, ठीक है। दूसरा था चुभने वाली, तो यहाँ पर उसका आंसर लिखेंगे बात। तीसरा है फटने वाले, तो इसका आंसर लिखेंगे पटाखे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग कि हमारी जो कविता है उसके अंदर आप तीसरा क्वेश्चन आपको क्या किया गया है। तीसरा क्वेश्चन आपको किया गया है चुप रहने के चार फायदे, यानी कि कविता में आपको चार फायदे बोले गए हैं, जहां आप चुप रहेंगे तो आप क्या फ़ायदा होगा, तो वो चारों आपको यहाँ पर लिखना है। चलिए मैं आपको इसका आंसर बताती हूँ। तो यहाँ पे पहले इसमें लाइन में लिखना है विवाद से बचते हैं, दूसरे में लिखेंगे मन शांत रहता है, तीसरे में लिखेंगे एकाग्रता बढ़ती है, और चौथे में लिखेंगे आत्मचिंतन में सहायता मिलती है, ठीक है। तो ये चारों लाइन में चारों, ये जो आपको बताई मैं चारों, मतलब चारों इसमें चारों लिख दो, ये चारों, ठीक है। तो ये आपके आंसर हो गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके नीचे ही दिया गया आपको, स्क्रीनशॉट नहीं लिया तो ये लो लिख लो, ठीक है। अब होप आप लोग ले लिए होंगे स्क्रीनशॉट, मैं चेंज कर देती हूँ।
यहाँ पे चौथा आपको दिया गया, चौथा क्वेश्चन की कविता की अंतिम चार पंक्तियों का अर्थ लिखो। यानी कि जो हमारी कविता है उसकी जो आखिरी की, अंतिम मतलब होता है आखिरी की, उसकी आखिरी चार लाइन जो है ना, उसका आपको अर्थ बताना है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। सबसे पहले तो मैं बता दूं कि हमारी जो कविता उसकी आखिरी चार लाइन ये है। मैं आपको एक एक करके सब एक्सप्लेन कर देती हूँ, ठीक है। पहले कविता की आखिरी चार लाइन, फिर उसके बाद उसका अर्थ, ठीक है। तो बात बेबात कोई चुभने लगे तो बदलकर उसे मोड़ना सीख लीजिए। ये किसने कहा होंठ सीख कर बैठे, ज़रूरत पे मुंह खोलना सीख लीजिए। तो कवि कहते हैं, जो कवि है हमारे, वो कह रहे हैं कि कवि कवि पहली दो पंक्तियों में कहता है कि यदि कोई छोटी बड़ी बात आपके हृदय को कष्ट पहुंचाए तो उसे मोड़ना चाहिए, अर्थात उसे भूलने या उसकी नकारात्मकता के बजाय उसके सकारात्मक पहलुओं पर विचार करना चाहिए। कवि के अनुसार अनायास ही परेशान करने वाली बातों को सोचने से बेहतर है उस परेशानी को दूर करने या उसके सकारात्मक पहलू पर विचार कर स्वयं को के हौसलों को बुलंद करने का प्रयास करना चाहिए। अंतिम दो पंक्तियों में कवि कहता है कि यह कोई नहीं कहता कि अपने होंठ सीकर बैठो, अर्थात किसी भी बात पर अपनी प्रतिक्रिया मत दो, बल्कि ज़रूरत के समय अपने मत व्यक्त करना आना चाहिए। कवि के अनुसार हमेशा अपनी जुबां पर ताला लगाना ही उचित है, उचित है, लगाना ना ही उचित है और ना ही कोई ऐसी सलाह देता है। अतः आवश्यकता पड़ने पर प्रतिक्रिया देना बहुत ज़रूरी होता है। देखो यहाँ पे एक ही चीज़ मैं समझाऊंगी आप लोगों को कि यहाँ पे जो हमारे कवि है वो कह रहे हैं कि जो आपको ज़रूरत पड़ने पे ना अपना मुंह खोल लेना चाहिए। यानी कि हो सके कि जैसे अपना एक छोटा सा एग्जांपल लेती हूँ आपके घर का, कोई बाहर से आकर आप पे कोई इल्ज़ाम लगा देता है, बच्चों बचपन में, यानी कि जो बच्चों में झगड़ा होता है, एकदम बचपन की बात बता रही हूँ, तो कोई कोई पेरेंट्स ऐसे होते हैं ना अपने बच्चे की बात सुनते ही नहीं है, उनको लगता है कि हमेशा ही उनके बच्चे गलत हैं, बट ऐसा नहीं होता है, हर टाइम ऐसा नहीं होता है ना। अब देखो, अब उसने उस बच्चे ने एक थप्पड़ मारा होगा तो हमारे ने भी तो मारा ही होगा, या तो हमारे ने मारा है तो उसने तो इतना सीधा या शरीफ तो नहीं है कि उसने कुछ नहीं बोला होगा, उसने भी ज़रूर मारा होगा, ठीक है, लेकिन वो आके कंप्लेन करता है आपके घर पे, राइट। तो पेरेंट्स नहीं सुनते, तो उस टाइम भी ना आप अपनी प्रतिक्रिया दो कि उसने मुझे मारा तभी मैंने मारा। तो आपके अनुसार आपकी जो ओपिनियन है, आपने क्या किया है वो डायरेक्टली बताओ, गलत नहीं, मतलब किसी की गलत की वजह से आप क्यों कोई प्रॉब्लम झेलो। तो वही यहाँ पे कवि कहते हैं कि जब ज़रूरत पड़े ना तो अपना मुंह खोल लेना चाहिए। हाँ, हमेशा आपको मतलब अपनी ज़रूरत के लिए बोलो, ज़रूरत पड़ने पर बोलो, लेकिन हमेशा चुप रहना ही ठीक नहीं होता, ये आपको कवि कहते हैं। और ये बात सीखने वाली बात है इस कविता से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
पांचवा क्वेश्चन है, कविता में आए इन अर्थ के शब्द लिखो। अर्थ और शब्द। हमेशा आप लोग क्या करते थे, शब्द के अर्थ लिखते थे, राइट। अब यहाँ पे उल्टा दिया गया, अर्थ आपको दिया गया उसके शब्द लिखने। चलिए हम एक एक करके देखते हैं। और हो सकता है आपको एग्जाम में अगर ये कविता देता है आपको लिखने के लिए, ये कविता का कुछ भी चार लाइन पाँच लाइन, तो उसके अंदर हो सकता है आपको एक या दो मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो स्टार मार्क कर लो, अच्छे से पढ़ लेना इसको देख के। वैसे आप समझ लोगे ना तो वो ईजी रहेगा, क्योंकि आप एग्जाम में अगर कोई भी आएगा तो फिर आप उसको देख के बता सकते हो कि इसका शब्द ये है या तो फिर इस शब्द का अर्थ ये है, ठीक है। फिलहाल अभी हम इसका आंसर देखते हैं। तो यहाँ पे पहला दिया गया है अर्थ में मधु, तो इसका शब्द लिखेंगे शहद। और दूसरा दिया गया है कड़वे, तो इसका शब्द लिखेंगे कटु। और यहाँ पे तीसरा दिया गया चार, तो इसका आंसर लिखेंगे ख्याल। और चौथा दिया गया आवश्यकता, तो इसका आंसर लिखेंगे ज़रूरत, ठीक है। सारा आंसर आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है साइड में, आप video को पॉज करके लिख लो या तो फिर स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे कैसे बताया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है भाषा बिंदु, यानी कि ग्रामर सेक्शन से। अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि उपसर्ग प्रत्यय अलग करके मूल शब्द लिखो, यानी कि उपसर्ग होता है ना आपका, उपसर्ग और प्रत्यय ग्रामर का एक हिस्सा है ये। अगर आपको नहीं पता ना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया गया है, आपको वहाँ जाना, उस पर क्लिक करना है, एकदम डिटेल वीडियो आपको दिया गया है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, आपको देखोगे और आप समझ जाओगे। और ये ग्रामर आपको एट नाइन टेंथ सब में आता है, शायद आगे की जो क्लास इलेवन ट्वेल्थ उसमें भी ये ग्रामर है, तो आपको आगे भी काम आएंगे। तो आप एक बार सीख लो, आपको हमेशा काम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बोला गया है इन सब में नहीं, जितने भी शब्द दिए गए ना, इन सब में किसी में उपसर्ग लगा तो किसी में प्रत्यय लगाया गया है, तो आपको उनको हटाकर उनके जो मूल मूल शब्द है, यानी उसका जो ओरिजिनल वर्ड है ना, आपको वहाँ पे लिखना है, ठीक है। चलिए इसका आंसर देखते हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे भारतीय दिया गया है, आस्थावान, व्यक्तित्व, स्नेहिल, बेबात, निरादर, प्रत्येक, असुयोग, ठीक है। यहाँ पे सारे वर्ड दिए गए हैं और यहाँ पे इनके आंसर्स दिए गए हैं। भारतीय का भारत, ठीक है, आस्था, व्यक्ति, स्नेह, बात, आदर, एक, योग, ठीक है। अब मैं आपको ना आपकी नोटबुक में इसको कैसे लिखोगे मैं वो बता देती हूँ, ठीक है। एक सेकेंड, सिर्फ एक सेकेंड रुक जाओ। देखो यहाँ पे दो कॉलम इस तरह आप लोग बनाओगे, आप हमेशा जिस तरह बनाते हो, ठीक है। आ, हो गया। यहाँ पे मैं चलो आपको पूरी तरीके से बॉक्स ही बना के बता देती हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी लिखने में, ठीक है। अब यहाँ पे हम कलर चेंज कर लेते हैं पहले, ठीक है। अब देखो, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ना ये जो पूरी लाइन दिख रही होगी ना, रुको रुको रुको, ये पूरी लाइन जो यहाँ पे दिख रही है ना उपसर्ग प्रत्यय, वो सेम यहाँ इतना जो है आपका उसको छाप लेना यहाँ पर ये बॉक्स में, ठीक है। और दूसरे बॉक्स में आपको ये जो मूल शब्द लिखा हुआ है ना वो लिख लेना है, ठीक है। अब आपको भारतीय, फिर उसके नीचे अस्थातवान, फिर उसके नीचे व्यक्तित्व, फिर स्नेहिल, उस तरह एक के नीचे एक, इस तरह आपको ये पूरा ये लिख लेना है, ठीक है। अब रही बात इस बॉक्स में मूल शब्द में, तो भारत पहले इसके सामने इसका आंसर, इसके सामने इसका आंसर, इसके सामने इसका आंसर, इसके सामने, यानी सबके सामने उसका उसका आंसर लिख देना है। या तो फिर आपको क्या करना है कि ये भारत दिया गया है ना, यानी जो जो वर्ड आपको पहले आ रहा उसको पहला, फिर दूसरा जो है उसके नीचे, फिर तीसरा उसके नीचे, फिर उसका उसके नीचे, मतलब फिर जो पांचवा उसके नीचे, छठा उसके नीचे, यानी एक के नीचे एक, इस तरह आपको लिख लेना है। यानी ये आपके नोटबुक में कैसे लिखोगे कॉपी में, उसका मैंने आपको फॉर्मेट बता दिया, ठीक है, ताकि आपको एग्जाम टाइम में ना पढ़ने में ईजी रहे, इसलिए ऐसे बताई हूँ। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब आपको उपयोजित लेखन से एक क्वेश्चन दिया गया है कि यातायात की समस्या एवं उपाय विषय पर अपने निबंध लिखो। अब देखो, आप हमेशा कोई वीडियोस देखते हो, मैं किसी के बारे में बुरा नहीं बोलूँगी, कोई भी वीडियोस देखते हो आपको हमेशा आधा अधूरा बताया जाता है, जबकि ये इंपॉर्टेंट होता है निबंध लेखन, ठीक है, और एग्जाम में आता ही आता है। उस आपके जो एंडिंग में रहता है ना, चाहे कोई भी पार्ट हो या कोई भी कविता हो, उसके एंड में जो आपको उपयोजित लेखन देते हैं ना, आप हमेशा उसको पढ़ा करो, एग्जाम में वो पाँच मार्क्स के लिए आता है, ठीक है। सब नहीं, मतलब उनमें से जो एक कोई भी आएगा एक ऐसा, तो ये इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए मैं हम आप हमेशा मेरी वीडियोस देखते होंगे तो मैं हमेशा आपको उपयोजित लेखन के आंसर देती हूँ, ठीक है, और मैंने समझा के भी, ठीक है। तो फिलहाल अभी हम इसके आंसर देखते हैं। ये आपके उपयोजित लेखन का आंसर है। आ, आज के इस आधुनिक युग में यातायात के साधनों को अपना एक महत्वपूर्ण स्थान है। रेल, हवाई जहाज, पानी के विशाल जहाज, कार इत्यादि आधुनिक यातायात के साधनों के बगैर इस आधुनिक युग की कल्पना करना भी असंभव है। इन साधनों के कारण ही मानव का जीवन सरल व सुखमय बन पाया है। यातायात मानव के जीवन का अभिन्न अंग बन चुका है। मुख्यतः यातायात के तीन प्रकार होते हैं, जिनमें जल, वायु व सड़क यातायात का समावेश है। यातायात के विभिन्न साधन विज्ञान के अनमोल then है। इनके उपयोग से मनुष्य जाति को अनगिनत लाभ हुए हैं। जिस प्रकार हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी प्रकार यातायात के साधनों के लाभ के साथ साथ ही कुछ हानियाँ भी हैं, जुड़ी हुई हैं। इन साधनों के अधिकाधिक उपयोग के कारण पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। सड़क पर सरपट दौड़ने वाली बस, कार, स्कूटर, रिक्शा इत्यादि से निकलने वाले रासायनिक पदार्थ व गैस हमारे पर्यावरण को जहरीला बना रहे हैं। हवाई जहाज़ों, हेलीकॉप्टरों आदि के कारण पंछियों की कई प्रजातियों पर खतरा मंडराने लगा है।
तथा वातावरण भी प्रदूषित हो रहा है। समुद्र में चलने वाले विशाल के जहाज़ों से वातावरण को क्षति तो पहुँच रही है, साथ ही समुद्री जीव भी संकट में आ गए हैं। सड़क यातायात के साधनों की संख्या दिन दुगनी रात चौगुनी रफ्तार से बढ़ रही है। इसके साथ ही सड़कों, हवाई अड्डों आदि के निर्माण के लिए जंगल व पहाड़ों को काटा जा रहा है। नदियों व समुद्र की तटीय क्षेत्रों पर अतिक्रमण किया जा रहा है। तो यहाँ तक मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, आप पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम इसके आगे और है वो लिख एक्सप्लेन करूँगी। होप आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। जितना एक्सप्लेन की थी ये उसके आगे का है, ठीक है। ये मतलब एक और एक्स्ट्रा पैराग्राफ है। पर्यावरण पर हो रही प्रतिकूल परिणामों को रोकना अब अति आवश्यक हो गया है। यदि जल्द ही पर्यावरण में बढ़ रहा प्रदूषण को रोका नहीं गया तो हमारे पर्यावरण जीवन के लायक नहीं रह जाएगा, यह विष ये विषाक्त हो जाएगा। अतः हमें अधिकाधिक निजी यातायात साधनों के इस्तेमाल से बचकर सार्वजनिक यातायात साधनों जैसे बस, रेलगाड़ी इत्यादि का उपयोग करना चाहिए। सड़क, वायु व समुद्री यातायात के साधनों का उपयोग करते समय यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उनसे निकलने वाले रासायनिक पदार्थ व गैस वातावरण को कम से कम क्षति पहुंचाए। अधिकाधिक वृक्षारोपण करने हेतु व्यापक और तौर पर प्रभावी अभियान चलाया जाए। इस प्रकार ज़रूरी उपयोगों पर ध्यान देकर हमें यातायात के साधनों का लाभ लेने के साथ ही उनके कारण होने वाली समस्याओं से भी छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। देखो यहाँ पर ना आप एक चीज़ नोटिस कर लेना, समस्याओं और से ना एक साथ हो गए, तो समस्याओं लिखना, फिर यहाँ पे देखो से लिखा हुआ है ना, उसी तरह इस से को अलग करके लिख लेना, ठीक है। बाकी सारे आंसर आपको मिल गए, राइट। तो अब यहाँ पर ना एक चीज़ आपको सीख ले सीखने वाली बात है, ठीक है। जिसको, जिस बच्चे को सुनना है ठीक है सुने, और जिसको नहीं सुनना है ना वीडियो को आगे कर लेना, ठीक है। लेकिन आपके यहाँ सीखने लायक बात है इसलिए बोल रही हूँ। देखो हमारा जो पृथ्वी है, आप लोग देखे ही होंगे, न्यूज़ में सुने होंगे हर तरीके से कि जो ग्लोबल वार्मिंग एकदम चेंज हो रहा है। क्यों हो रहा है उसके रीज़न भी तो जिम्मेदार हम ही हैं। कितने कच हम ह्यूमन है लेकिन हमारी ही वजह से सब कुछ हो रहा है। हम पेड़ की कटाई करते जा रहे हैं, हमारे घर बनाते जा रहे हैं, वही कर रहे हैं ना। तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए। जो कचरे ना प्लास्टिक कम यूज़ करते हैं उसका कम से कम हमें यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो आप लोग भी स्टूडेंट हो, आप लोग धीरे धीरे शुरुआत करोगे ना, एक घर से स्टार्ट होगा फिर सब में जाएगा, तो इस तरह सब कुछ ठीक हो सकता है वापस। लेकिन हम स्टार्ट ही नहीं करेंगे तो कैसे होगा, तो हमें स्टार्ट करना चाहिए ऐसा, ठीक है। और जो कचरे है उसको मिक्स करके ना रखें आप लोग, वो बेटर होता है, ठीक है। उम्मीद है आप लोग को मेरी बात समझ में आई होगी, क्योंकि हम सबको, पृथ्वी पर रहने वाले हर इंसान को उनकी जो सुरक्षा के लिए, उनकी जो रक्षा के लिए छोटा बड़ा योगदान देना चाहिए, ठीक है। चलिए आपको मेरी बात समझ में आई है क्योंकि तो ठीक, और जिनको नहीं सुनना होगा तो वो पहले ही आगे बढ़ाकर सुन रहे होंगे वीडियो। अब आपका एक आखिरी क्वेश्चन बचता है, चलिए मैं इसका आंसर बता देती हूँ।
अब आपको एक आखिरी क्वेश्चन है यहाँ पे उपयोजित लेखन, सॉरी ये तो इसका आंसर हो गया। मैंने समझा, यानी कि आपको इस कविता से क्या समझा वो आपको यहाँ पर लिखना होता है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन हो सकता है, बन सकता है यहाँ पर कि जो आपके एग्ज़ाम में ऐसा क्वेश्चन किया जाए कि आपको कविता दिया जाए, यही कविता, और उसके नीचे आपको कुछ ऐसा दिया जाए लिखकर क्वेश्चन और आगे लिखा हो अपने विचार लिखिए, तब आप क्या लिखोगे उसका आंसर मैं बता रही हूँ, ठीक है। तो एग्ज़ाम में ना मैंने समझा हर चैप्टर का ना जो आपके लेसन है, जो भी कविता है ना, पढ़ के जाया करो, क्योंकि वो अगर आप लिख के आते हो और ये दो मार्क्स का रहता है तो ये कटेगा नहीं। अपने विचार हमेशा दो मार्क्स के लिए पूछे जाते हैं, ठीक है, तो कटेगा नहीं और आपको आंसर का जो भी मार्क्स होगा वो मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी हम इसका आंसर देख लेते हैं मैंने समझा का। तो यहाँ पर आपके मैंने समझे का आंसर है, सदैव सोच विचार कर सही समय पर बोलना चाहिए, वाणी मीठी होनी चाहिए, पर नियंत्रण रखना चाहिए और ज़रूरत के वक्त पर बोलने से पीछे नहीं हटना चाहिए, ठीक है। ये दो लाइन है और ये दोनों लाइन आप लिख के आते हो एग्जाम में ऐसे रिलेटेड क्वेश्चन से, तो आपको दो मार्क्स देने से कोई भी एग्जामिनर नहीं कट करेगा, ठीक है। बट खाली आपको जो सही जिस तरह लिखा हुआ है सही वर्ड आपका हो तो आपका कोई मार्क्स नहीं कटेगा, क्योंकि आपका हमेशा मार्क्स इस पे कटता है, काने मात्रे वगैरह पे कटते हैं, ठीक है। तो आप लोग आंसर यहाँ पर लिख लीजिए, ओके। तो आपके लास्ट क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको बता दिया, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, ओके। और आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़्यादा से SHARE करो, SUBSCRIBE वाला वो जो रेड बटन है उसको क्लिक कर दो, ठीक है, ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी हेल्प के लिए मैं बहुत सारे वीडियोज़ लाती हूँ। So bye and take care. और आपको कोई भी चीज़ चाहिए होगा, मतलब कोई भी वीडियो चाहिए होगा तो आप COMMENT कर देना, मैं आपको बता दूंगी। यहाँ तक कि बच्चे को ग्रामर भी चाहिए होगा और हमारे चैनल पे वो अवेलेबल रहता है, लेकिन वहाँ नहीं जाते, फिर डायरेक्टली मैं COMMENT करते मैं वहाँ पर भी रिप्लाई जो लिंक होता है ना उसको भेज देती हूँ। अब बताओ इससे ज़्यादा कितना हेल्प करूँ, ठीक है। और जितना होगा मुझसे हेल्प मैं उतना कर दूंगी आप लोग के लिए, लेकिन आपको भी SUBSCRIBE करके रखना होगा, वीडियो को ज़्यादा SHARE करना होगा, LIKE करना होगा, ठीक है। कोई डाउट है तो COMMENT करना। Bye and TAKE CARE, मिलते हैं नेक्स्ट video में।